चाही बाँस के बहंगिया बहंगी लचै पहुँ जाय बहंगी लचकैते जाय। पेन्हू ना सभे भैया पियरिया बहंगी घाटे पहुँचाय बहंगी घाटे पहुँचाय।
सूर्य उपासना का महापर्व छठ की आज से शुरुआत हो गई है। देखिए आज नहाए खाए है और लगातार चार दिनों तक महापर्व छठ की पूजा की जाएगी, अर्चना की जाएगी और ऐसे में सूर्य देवता जो है उनकी पूजा की जाती है, उनके साथ साथ जो छठी मैया है उनकी पूजा की जाती है। देखिए आज पहला दिन है और आज के दिन नहाए खाए होता है। जो व्रतियाँ होती हैं वो सुबह सुबह गंगा स्नान करती हैं और गंगा के स्नान करने के बाद जो प्रसाद होता है वो बनाया जाता है। ऐसे में जो अरवा चावल का प्रसाद बनाया जाता है, उसके साथ साथ कद्दू भी बनाए जाते हैं और चना दाल का प्रसाद बनाया जाता है। इस वक्त देखिए छठ का क्या माहौल होता है और छठ की क्या छटा होती है, इसको दिखाने के लिए आपको एक परिवार के साथ यहाँ पर मौजूद है। देखिए परिवार इस बार छठ व्रत मना रहा है और हर तरफ देखिए आज का जो प्रसाद है, आज का जो महत्वपूर्ण प्रसाद जो होता है अरवा चावल, चना का दाल और जो कद्दू की सब्जी होती है और जो हरी चटनी होती है, उसके साथ साथ जो बचका होता है वो भी है। और ये जो प्रसाद होता है इसके अपने आप में काफ़ी ज़्यादा मान्यता होती है। पहले दिन जो भी छठ व्रतियाँ होती है वो इस प्रसाद को ग्रहण करती है और ऐसे में बहुत ही शुद्धता से और बहुत ही पवित्रता से प्रसाद को बनाया जाता है। और छठ व्रती पहले जो सूर्य देवता है उनकी उपासना करती है, पूजा अर्चना करती है, उसके बाद इस प्रसाद को ग्रहण करती है और उसके बाद उनके परिवार वाले जो हैं वो इस प्रसाद को ग्रहण करते हैं। अपने आप में ये जो प्रसाद है वो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है और जो सबसे खास बात होती है इस प्रसाद में वो लौकी की बात होती है, कद्दू की सब्जी की बात होती है। और इसमें जो कद्दू की सब्जी होती है वो अपने आप में काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि कद्दू की सब्जी खाने से जो रोग प्रतिरोधक क्षमता होती है, जो इम्यूनिटी सिस्टम होती है वो मजबूत होती है। और ऐसे में इस तरफ देखिए जो गेहूँ है वो सूख रहा है और दूसरे तरफ देखिए चावल सूख रहा है। यानी ये जो तैयारी है ये छठ पर्व के दूसरे दिन यानी जो खरना होता है उसकी तैयारी है। देखिए खरना में क्या होता है कि खीर बनाते हैं प्रसाद के रूप में, उसके साथ साथ रोटियां बनती है और ऐसे में बहुत ही पवित्रता से जो भी व्रती होती है वो जो गेहूं होता है, जो चावल होता है उसको सुखाती है, फिर ये पिसता है, गेहूं पिसता है और आटा बनता है और उसके साथ साथ खीर बनता है। और जो खरना का प्रसाद होता है अपने आप में बहुत ज़्यादा खास होता है। दूर दूर से लोग चाहते हैं कि खरना का प्रसाद कहीं से मिल जाए और जो खरना का प्रसाद होता है वो अपने आप में सबसे महत्वपूर्ण होता है। और यहाँ पर देखिए आम की लकड़ियाँ हैं जिस वक्त रखी गई है और जो भी प्रसाद होता है वो गैस पर नहीं बनता बल्कि चूल्हे पर बनता है। ऐसे में शुद्धता का पूरा ध्यान रखा जाता है कि किस प्रकार से शुद्धता को बरकरार रखा जाए। और यहाँ पर देखिए व्रतियाँ मौजूद है, chhath puja कर रही हैं। इस बार माहौल कैसा है सबसे बातचीत करेंगे कि कैसा इस बार माहौल है और किस प्रकार से वो इस बार chhath puja मना रही हैं। तो इस बार बताइए chhath puja की क्या तैयारी है, किस प्रकार से?
तैयारी तो सब अच्छा ही से मम्मी लोग करते हैं। ये पर्व आता है तो बहुत ही अच्छा लगता है। सब लोग से मिलते हैं, सब लोग आते हैं, बहुत ही अच्छे से ये पर्व मनाया जाता है।
मतलब मौका होता है जब सारे परिवार वाले एक साथ मौजूद होते हैं और इस पर्व को बहुत ही उल्लास के साथ मनाते हैं।
बहुत अच्छा लगता है, सब लोग मिलते हैं और हमेशा की तरह हम लोग घर में हमेशा पर्व होता है।
माता जी, आपसे जानना चाहेंगे जो प्रसाद जो होता है, पहले दिन का प्रसाद, उसकी क्या खासियत होती है, कितना महत्वपूर्ण होता है?
बहुत महत्वपूर्ण है आज का प्रसाद का बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि सुस्सा से बनाई जाती है उसको। अरवा चावल है, दाल है, कद्दू चना की दाल बनती है, गोभी आलू है, बचका है, ये सब बना के पहले छठ व्रती उसको खाए तो उसके बाद में सब कोई ग्रहण करते हैं ना, वो बहुत शुद्धता के साथ बनाया जाता है।
बहुत ही शुद्धता को बरकरार रखा जाता है। तो देखिए छठ का माहौल है, पूरा अच्छा भक्तिमय माहौल बन गया। तो चाहेंगे कोई छठ का गीत माहौल को और ज्यादा पवित्र बना दे। आप सभी गाइए।
अच्छा अच्छा ठीक है। बन चाही बाँस के बहंगिया, बहंगी लचै पहुँ जाय, बहंगी लचकैते जाय। पेन्हू ना सभे भैया पियरिया, बहंगी घाटे पहुँचाय, बहंगी घाटे पहुँचाय। बाटो जे पूछले बाटोहिया, बहंगी किना का के जाय, बहंगी दिना का के जाय। आ आन्हर होइए रे बाटोहिया, बहंगी छठी माई के जाय, बहंगी दी सूरज बाबा के जाय।
तो देखिए छठ का जो गीत होता है वो अपने आप में इतना भक्तिमय होता है और लोगों की जो आस्था होती है, लोगों की जो भावना होती है, वो छठ के गीत के साथ शुरू होती है। तो देखिए यहाँ पर जो माहौल है, जिस प्रकार से मैंने आपको बताया कि यहाँ पर गेहूँ सूख रहे हैं और चावल सूख रहे हैं, ये जो कल का जो दिन होने वाला है, जो खरना होने वाला है, उसकी तैयारी है। तो माता जी आपसे जानना चाहेंगे कि कल जो खरना होता है उसमें किस प्रकार से शुद्धता को बरकरार रखने के लिए कैसे तैयारी की जाती है और किस प्रकार से पूजा होती है?
गंगा जी जाएँगे, नहा कर आएँगे तो लकड़ी पर वही खीर बनाएँगे, रोटी बनाएँगे, चावल का पिट्ठा बनाएँगे। उसके बाद शाम में अथी करेंगे, खरना करेंगे।
और गोर लागेंगे, सब परिवार सब जुटेगा, सब परिवार सब खरना का प्रसादी खाएगा, सब मोहल्ला टोला वाला सब आएँगे, सब प्रसाद ग्रहण करेंगे।
जी हाँ, तो मौका होता है कि लोगों का जुटान होता है, परिवार वाले एक साथ मिलकर के इस मौके को एंजॉय करते हैं और बहुत ही अच्छे से छठ पर्व को मनाते हैं। तो आपसे जानना चाहेंगे कि chhath puja में अमूमन लकड़ियों पर, आग पर खाना बनता है, गैस पर नहीं बनता है, बोला जाता है कि शुद्धता को बरकरार रखने के लिए, तो इस पर क्या कहना चाहेंगे?
ये बहुत अच्छी बात है कि हम लोग के यहाँ गैस पे नहीं, प्रसादी जब भी बनती है तो चूल्हे पे बनती है और वो बनना भी चाहिए क्योंकि प्रसाद का वो जो नियम होता है वो चूल्हे पे ही होता है।
जी, तो अभी भी माहौल है, तो एक और छठ का गीत हम चाहेंगे कि आप लोग हमें सुनाएं।
जी।
आप सुनाइए माता जी।
<laughs> बाबा करेगा।
तो देखिए छठ का जो गीत होता है वो अपने आप में बहुत ही भक्तिमय रहता है। आप छठ का गीत सुनेंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि आपका मन का जुड़ाव उसके साथ हो गया है। और छठ पर्व में छठ की गीत की जो मान्यता होती है वो काफ़ी खास होती है। तो माता जी आपको एक और छठ का गीत सुनाएंगे।
सहरिया के गलिया ओ में दौरावा बिका, ओ में दौरावा बाजार, भे बाबू चलले बजरिया, कैले दौरावा के मोल, कैलिए सुपावा के मोल, जल्दी से करुणा बजरिया, बैलैया रागा के बेर, बैलैया रागा के बेर, सांझू के देवैया रगिया, भोरे मांगबै जरूर, भोरे मांगबै जरूर।
तो सुना आपने छठ का गीत और ऐसे में जो माहौल है वो बिहार में हर तरफ छठ की छटा से छा गया है। और देखिए आज इसकी शुरुआत हुई है और लगातार चार दिनों तक chhath puja की ऐसे ही रौनक चारों तरफ देखने को मिलेगी। दूसरे दिन खरना होगा, तीसरे दिन संध्या में सूर्यदेव को अर्घ दिया जाएगा और चौथे दिन यानी सोमवार को उगते हुए सूर्यदेव को अर्घ देने के साथ ही इस जो त्यौहार है उसका समापन हो जाएगा। कैमरामैन राजू के साथ स्नेहा मनोज, kashish news, पटना।
गेलियै जी दीनानाथ डोमा के दोआ, डोमा माँ के बेटवा जी दीनानाथ ले ले लुलुआ, दूरा जाही दूरा गे बांझिन पर छैया परे मोर।
दूर जाई दूर गे बांझिन पर छैया परे मोर।
धन्यवाद। तो देखिए छठ पर्व में जो बच्चे होते हैं उनमें भी खासा तौर पर उत्साह देखने को होता है। सुबह में उठ जाते हैं कि छठ घाट पे जाना है और उनकी तैयारी जो, जो, जो होती है वो काफ़ी ज़्यादा रौनक से भरी होती है। तो फिलहाल बात करेंगे, आपका नाम क्या हुआ?
अयान।
तो इस बार chhath puja आप कैसे सेलिब्रेट कर रहे हैं, क्या कुछ करने वाले हैं इस बार?
हम लोग घाट पे जाएंगे, नहाएंगे, पूजा करेंगे,
हाँ बोलिए बोलिए, एंजॉय करें, हाँ पटाखा छोड़ेंगे, एंजॉय करेंगे, बोलो।
नया कपड़ा पहनेंगे।
आप बताइए छठ को लेकर के क्या कुछ तैयारियां की है? नए ड्रेस आप लिए इस बार?
यस।
क्या पहनने वाली है?
मैं एक कुर्ती ली हूँ, एक टॉप ली हूँ और मैं वही पहनूंगी।
तो दोनों टाइम जाना है, सुबह में भी और शाम में भी।
हाँ।
आप बताइए आप किस प्रकार से तैयारी कर रही है? थोड़ा आगे आ जाइए।
मैं नए नए कपड़े पहनूंगी और जाऊंगी घाट पे जाऊंगी।
घाट पे जाओगे।
तो मम्मी की हेल्प कर रहे हैं, मम्मी की, आपकी दादी की, जो भी है, chhath puja में बहुत सारा काम होता है तो उनकी हेल्प कर रहे हैं आप?
हाँ ज़रूर कर रहे हैं।
क्या क्या किया आपने?
साफ सफाई।
तो अपने आप में पूरा परिवार एकजुट होता है, बच्चे भी बूढ़े भी, जो भी सब लोग हैं एकजुटता के साथ छठ पर्व को मनाते हैं, एक दूसरे का सहयोग करते हैं। और यही खास बात है इस छठ पर्व को लेकर कि पूरा परिवार जो है वो एक साथ आता है और इस पर्व को सेलिब्रेट करता है।